नमस्कार, VKB NEWS के खास पेशकश में आपका स्वागत है, जहां आप देख रहे हैं देश, प्रदेश और दुनिया से जुड़ी कुछ खास चुनिंदा खबरें, वो भी मेरे साथ। बाघों का कुनबा बढ़ रहा है, यह है तो बात अच्छी, लेकिन मानव वन्यजीव संघर्ष बड़ी परेशानी के रूप में सामने आ रहा है। इससे मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे भी चिंतित हैं। उन्होंने चंद्रपुर में बाघों की बढ़ती संख्या के कारण मानव वन्यजीव संघर्ष को रोकने के लिए गठित समिति को जल्द नीति बनाने के निर्देश भी दिए हैं। साथ ही चंद्रपुर में 218 जगहों पर सोलर बोरवेल तैयार करने को कहा है। यही नहीं, वन्य जीवों के कारण फसलों का नुकसान टालने के लिए किसानों को व्यक्तिगत सौर बाड़ का लाभ देने वाली योजना के दिशा निर्देश जारी करने के भी आदेश दिए हैं। उनका मानना है कि इससे कुछ हद तक बाघ प्रभावित इलाकों के लोगों को राहत मिल सकेगी। राहत की बात एक और है, प्रदेश के भवन निर्माण करने वाले मजदूरों का ग्रामीण और शहरी इलाकों में पंजीकरण में तेजी लाने के लिए पंजीयन अधिकारियों में बदलाव किया गया है। अब श्रम विभाग के अधिकारी के पास ही मजदूरों के पंजीयन की जिम्मेदारी होगी। इसी क्रम में बात ओबीसी आरक्षण की। सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश के ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण को रद्द कर दिया था। कहा था कि राज्य में कुल आरक्षण 50% से अधिक नहीं होना चाहिए। इसके मद्देनजर सरकार को अध्यादेश के जरिए ओबीसी आरक्षण बहाल करने का फैसला लेना पड़ा है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने प्रदेश में अन्य पिछड़ा वर्ग के राजनीतिक आरक्षण बहाली संबंधित अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। इसके अलावा एक बड़ी खबर ये भी है कि ठाणे पुलिस ने आधिकारिक चेतावनी जारी कर कहा है कि सड़क पर पड़ने वाले गड्ढों के चलते किसी की मौत होने पर संबंधित ठेकेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। महावितरण की भी परेशानी कम नहीं, बकाया बिलों की वसूली नहीं होने से वो बहुत बुरे दौर से गुजर रही है। हालत इतनी खराब है कि बिजली का प्लांट चलाने के लिए उसके पास कोयले की कमी हो गई है। महावितरण ने एक प्रेजेंटेशन देकर साफ किया है कि उनकी आर्थिक सेहत खराब हो चुकी है। बिजली का बकाया चौहत्तर हजार करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। आम लोगों की सूद लेने से लेकर प्रशासन को सावधान करने वाली और प्रदेश की पांच बड़ी खबरों पर आइए अब विस्तार से नजर डालते हैं।
मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे ने चंद्रपुर में बाघों की बढ़ती संख्या के कारण मानव वन्य जीव संघर्ष को रोकने के लिए गठित समिति को जल्द नीति बनाने के निर्देश भी दिए। साथ ही चंद्रपुर में 218 जगहों पर सोलर बोरवेल तैयार करने को कहा। इसके लिए आवश्यक 6 करोड़ रुपए कैंपा निधि से खर्च की जाएगी। वन्य जीवों के कारण फसलों का नुकसान टालने के लिए किसानों को व्यक्तिगत सौर बाड़ का लाभ देने वाली योजना के दिशा निर्देश जारी करने के आदेश दिए हैं। मुख्यमंत्री ने कहा कि वन क्षेत्रों के आसपास वाले गांवों में वन्य जीवों के कारण फसलों का नुकसान टालने के लिए डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी जन वन विकास योजना के तहत संवेदनशील गांवों में किसानों को सौर बाड़ का लाभ दिया जाए। साथ ही कहा कि जन वन विकास योजना के तहत 5 संवेदनशील गांवों में पायलट प्रोजेक्ट के रूप में वन सीमा पर लोहे की जाली का बाड़ लगाया जाए। उन्होंने कहा कि जन वन विकास योजना में नौ गांवों का समावेश है। इस योजना में और कुछ गांवों को शामिल करें। मुख्यमंत्री ने कहा कि जिन गांवों के आसपास बाघ लगातार घूमते हैं और वहां खेती नहीं की जा सकती है, ऐसे जगहों में बांस और फलों के पेड़ लगाए जाए। साथ ही चारे का उत्पादन शुरू किया जाए, जिससे किसानों को आय मिल सकेगी। कैमरे लगाकर बाघों के हलचल पर नजर रखी जाए। कुछ बाघों पर रेडियो कॉलर लगाया जाए, जिससे लोगों को सजग किया जा सके। प्रदेश के भवन निर्माण करने वाले मजदूरों का ग्रामीण और शहरी इलाकों में पंजीकरण में तेजी लाने के लिए पंजीयन अधिकारियों में बदलाव किया गया है। अब श्रम विभाग के अधिकारी के पास ही मजदूरों का पंजीयन की जिम्मेदारी होगी। महाराष्ट्र इमारत व अन्य निर्माण कार्य कामगार कल्याणकारी मंडल की पचपनवें बैठक में भवन निर्माण मजदूरों का ऑनलाइन पंजीयन का फैसला लिया गया था। राज्य सरकार के श्रम विभाग ने इस संबंध में शासनादेश जारी किया है। इसके अनुसार भवन निर्माण मजदूरों को पंजीकृत करने के लिए श्रम विभाग के अधिकारियों को पंजीयन अधिकारी नियुक्त किया गया है। श्रम विभाग के अतिरिक्त श्रम आयुक्त, श्रम उप आयुक्त, सहायक श्रम आयुक्त, सरकारी कामगार अधिकारी, उप मुख्य कार्यकारी अधिकारी, जिला कार्यकारी अधिकारी, उप जिला कार्यकारी अधिकारी, महाराष्ट्र इमारत व अन्य निर्माण कार्य कामगार कल्याणकारी मंडल और दुकान निरीक्षकों के पास मजदूरों के पंजीयन का अधिकार होगा। इसके पहले साल 2018 के शासनादेश के अनुसार पंचायत समितियों के गट विकास अधिकारी, मनपा के वार्ड ऑफिसर, नगर परिषद के मुख्य अधिकारी, सार्वजनिक निर्माण कार्य विभाग के उप अभियंता, श्रम आयुक्त, कामगार कल्याण अधिकारी समेत अन्य अफसरों को अधिकार दिया गया था।
सुप्रीम कोर्ट ने प्रदेश के ओबीसी के राजनीतिक आरक्षण को रद्द कर दिया था। कहा था कि राज्य में कुल आरक्षण 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होना चाहिए। इसके मद्देनजर सरकार को अध्यादेश के जरिए ओबीसी आरक्षण बहाल करने का फैसला लेना पड़ा है। राज्यपाल भगत सिंह कोश्यारी ने प्रदेश में अन्य पिछड़ा वर्ग के राजनीतिक आरक्षण बहाली संबंधित अध्यादेश को मंजूरी दे दी है। इससे प्रदेश के शहरी और ग्रामीण निकायों के चुनाव में ओबीसी के 27 प्रतिशत की सीमा में आरक्षण लागू हो सकेगा, जबकि राज्य में सभी समुदायों का मिलाकर आरक्षण 50 प्रतिशत से अधिक नहीं होगा। प्रदेश के खाद्य नागरिक आपूर्ति मंत्री छगन भुजबल ने कहा कि हमें खुशी है कि राज्यपाल ने अध्यादेश पर हस्ताक्षर कर दिए हैं। राज्यपाल की मंजूरी के बाद अब सरकार की ओर से अध्यादेश जारी किया जाएगा। भुजबल ने कहा कि ओबीसी आरक्षण बहाली के अध्यादेश की प्रति राज्य चुनाव आयोग को सौंपी जाएगी। इसके पहले बीते 15 सितंबर को राज्य मंत्रिमंडल ने ओबीसी आरक्षण बहाली के अध्यादेश के मसौदे को मंजूरी देकर राज्यपाल के पास स्वीकृति के लिए भेजा था, लेकिन राज्यपाल ने अध्यादेश में कुछ खामियों को गिनाते हुए सरकार के पास वापस लौटा दिया था। इसके बाद 22 सितंबर को राज्य मंत्रिमंडल ने सुधारित अध्यादेश के मसौदे को मंजूरी दी थी। साथ ही नगर निकायों में ओबीसी आरक्षण 27 प्रतिशत तक लागू करने का फैसला किया था।
सड़क पर पड़ने वाले गड्ढों के कारण लोगों को भारी मुश्किलों का सामना करना पड़ता है। ये किसी एक स्थान की समस्या नहीं, प्रदेश भर की है। ठाणे पुलिस इस मामले को लेकर गंभीर है। उसने बाकायदा आधिकारिक चेतावनी जारी कर दी है। चेतावनी में कहा गया है कि सड़क पर पड़ने वाले गड्ढों के चलते किसी की मौत होने पर संबंधित ठेकेदारों के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। ठाणे स्थित नारपोली के वरिष्ठ पुलिस निरीक्षक मालोजी शिंदे ने आधिकारिक चेतावनी में लिखा है कि कशेली से अंजूर फाटा, भिवंडी और मानकोली से खारबाव पर सड़क पर पड़े गड्ढों के चलते कई हादसे हो चुके हैं। कुछ लोग जख्मी हुए हैं, जबकि कुछ की मौत हुई है। मुद्दे की गंभीरता को देखते हुए भिवंडी के पुलिस उपायुक्त योगेश चौहान ने संबंधित सरकारी अधिकारियों और नेताओं के साथ बैठक कर इस मुद्दे पर चर्चा की। उपायुक्त चौहान ने बैठक के दौरान कहा कि वे इस मुद्दे पर ठाणे के पालक मंत्री एकनाथ शिंदे के साथ संबंधित विभागों के मंत्रियों से चर्चा करेंगे और समस्या का स्थायी हल निकालने की कोशिश की जाएगी। लेकिन इस बीच अगर गड्ढों के चलते हुए हादसे में किसी की जान जाती है, जो मरम्मत की जिम्मेदारी जिस ठेकेदार पर है, उसके खिलाफ एफआईआर दर्ज की जाएगी। बैठक के दौरान सार्वजनिक निर्माण कार्य विभाग की एग्जीक्यूटिव इंजीनियर अनीता परदेसी ने कहा कि सड़क पर पड़ने वाले गड्ढे रोजाना भरे जा रहे हैं। साथ ही सरकार के सामने रास्ते के क्रॉन्क्रीटीकरण का प्रस्ताव भेजा गया है, जिस पर अगले पंद्रह दिनों में फैसला हो सकता है। देश का अग्रणी औद्योगिक राज्य महाराष्ट्र बिजली संकट की ओर धीरे धीरे बढ़ रहा है। अगस्त 2021 तक बिजली का बकाया बिल चौहत्तर करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। बकाया बिलों की वसूली नहीं होने से बिजली की आपूर्ति करने वाली सरकार कंपनी महावितरण बहुत बुरे दौर से गुजर रही है। हालत इतनी खराब है कि बिजली का प्लांट चलाने के लिए उसके पास कोयले की कमी हो गई है। महावितरण ने एक प्रेजेंटेशन देकर साफ किया है कि उनकी आर्थिक सेहत खराब हो चुकी है। बिजली का बकाया चौहत्तर करोड़ रुपए तक पहुंच गया है। बिजली के बिलों की वसूली के लिए जब उनके लोग मैदान में उतरते हैं तो सरकार की ओर से रोक दिया जाता है। अब उनके सामने दो पर्याय है, एक बकाया बिलों की वसूली को गति मिले और दूसरा सरकार आर्थिक मदद करे। हालात इतनी खराब है कि प्लांट चलाने के लिए पैसा नहीं है। बिजली के बकाया बिल में सबसे पहले नंबर पर कृषि क्षेत्र है, जिस पर उनपचास हजार पाँच सौ पचहत्तर करोड़ रुपए बकाया है। कंपनी ने साफ कहा है कि सरकार ने अगर आर्थिक मदद नहीं की तो पूरे राज्य की बत्ती गुल हो सकती है। इस संकट के लिए ऊर्जा मंत्री नितिन राउत पिछली फडणवीस सरकार को दोषी ठहराते हैं। उनका आरोप है कि पिछली सरकार ने बिलों की वसूली नहीं की, जिससे आज महाराष्ट्र के सामने ये संकट खड़ा हो गया है। आर्थिक स्थिति मजबूत हो तो हर तनाव पर काबू पाया जा सकता है। ये व्यक्ति, संगठन, समाज, प्रदेश और देश के साथ दुनिया पर भी लागू होता है। कोरोना काल में अर्थव्यवस्था की चरमराहट को हर किसी ने महसूस किया था। स्थितियां बदल रही है और अब सब कुछ धीरे-धीरे पटरी पर आ रहा है। पटरी पर अब भारतीय बाजार भी है। बाजार गुलजार होने से निवेशकर्ताओं में खुशी की लहर है। कई कंपनियां भी मालामाल हुई हैं। मजबूत वैश्विक संकेतों के असर आज भी घरेलू शेयर बाजार पर भी दिखे हैं। सेंसेक्स पहली बार साठ हजार अंक पार हुआ है। इसकी खुशी शेयर बाजारों में देखी जा रही है। मगर एक मॉडल खुश नहीं है।
दिल्ली के एक सलून की गलती से मॉडल के बाल उसकी इच्छा अनुसार नहीं सेट हो पाए। अब राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निस्तारण आयोग ने सलून को उस महिला को दो करोड़ रुपए का मुआवजा देने का निर्देश दिया है। सलून को मुआवजे की राशि का भुगतान आठ हफ्ते यानी करीब दो महीने में करना है। परेशान लोकसभा सांसद एआईएमआईएम चीफ असदुद्दीन ओवैसी भी है। उन्होंने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर सुरक्षा की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि दिल्ली स्थित उनके बंगले पर हुई तोड़फोड़ के बाद उनकी सुरक्षा को खतरा है, उन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान भी कम परेशान नहीं। दो माह में अब तक वे पांच बार दिल्ली की दौड़ लगा चुके हैं। इससे अटकलें और तेज हो गई है क्योंकि उत्तराखंड, कर्नाटक और गुजरात के बाद भाजपा मध्य प्रदेश में सियासी जमीन को और मजबूत करने की कवायद में जुटी हुई है। एक और परेशानी इतिहास के रूप में सामने आई है। दादरी के मिहिर भोज को लेकर हास्यास्पद रूप से यह सवाल उठ खड़ा हुआ है कि मिहिर भोज कौन थे। गुर्जर और राजपूत दोनों समाज के लोग सम्राट मिहिर भोज को अपना वंशज बताकर दावे कर रहे हैं। इतिहासकारों के भी अपने अपने अलग दावे हैं। बाजार की अटखेलियों के बीच परेशानी से जुड़ी पांच खबरें व्यक्ति विशेष के लिए ही खास सही, लेकिन देश की दशा और दिशा को भी प्रभावित करने वाली साबित हो सकती है। तो आइए हम भी देश की इन पांच बड़ी खबरों को अपनी नजरिए से समझते हैं और आपको समझाने का प्रयास करते हैं।
मजबूत वैश्विक संकेतों का असर आज घरेलू शेयर बाजार पर भी दिखा। बीएसई सेंसेक्स साठ हजार अंक के ऊपर खुला। ये पहला मौका है जब सेंसेक्स ने यह आंकड़ा छुआ है। सेंसेक्स तीन सौ पच्चीस दशमलव इकहत्तर अंक यानी शून्य दशमलव चौपन फीसदी की बढ़त के साथ साठ हजार दो सौ ग्यारह दशमलव शून्य सात अंक पर खुला। इसी तरह नेशनल स्टॉक एक्सचेंज का निफ्टी भी तिरानवे दशमलव तीस अंक यानी शून्य दशमलव बावन फीसदी की तेजी के साथ सत्रह हजार नौ सौ सोलह दशमलव तीस अंक पर खुला। शुरुआत कारोबार में बैंक और IT के शेयरों में तेजी रही। सबसे ज्यादा फायदे में इन्फोसिस का शेयर रहा। दरअसल अमेरिकी फेड रिजर्व के रुख के बाद से दुनिया भर के शेयर बाजारों में तेजी आई है। बाजार गुलजार होने से निवेशकर्ताओं में खुशी की लहर है। कई कंपनियां भी मालामाल हुई हैं। दरअसल अमेरिकी शेयर बाजारों में गुरुवार को एक फीसदी की तेजी आई। इससे पहले गुरुवार को शेयर बाजार ने पिछले कई महीनों की सबसे लंबी छलांग लगाई। सेंसेक्स में 950 अंकों से भी अधिक की तेजी दिखाई दी। सुबह जो सेंसेक्स 431 अंकों की बढ़त के साथ उनसठ हजार तीन सौ अट्ठावन अंकों पर खुला था, वह शाम तक चढ़ते चढ़ते नौ सौ अट्ठावन अंक के ऊपर पहुंच गया। गुरुवार शाम को सेंसेक्स उनसठ हजार आठ सौ पचासी दशमलव छत्तीस अंकों पर बंद हुआ, जो बुधवार को अट्ठावन हजार नौ सौ सत्ताईस दशमलव तैंतीस अंकों के स्तर पर बंद हुआ था। पूरे दिन के कारोबार में एक ऐसा भी वक्त आया जब सेंसेक्स ने उनसठ हजार नौ सौ सत्तावन दशमलव पच्चीस अंकों का उच्चतम स्तर छू लिया, यानी करीब एक हजार तीस अंकों की तेजी सेंसेक्स में आई। दिल्ली के एक सलून को गलत तरीके से महिला के बाल काटना महंगा पड़ा। राष्ट्रीय उपभोक्ता विवाद निस्तारण आयोग ने सलून को उस महिला को दो करोड़ रुपए का मुआवजा देने का निर्देश दिया है। सलून को मुआवजे की राशि का भुगतान आठ हफ्ते यानी करीब दो महीने में करना है।
आयोग ने कहा कि महिलाओं को अपने बालों का बहुत ख्याल रहता है और वे उनका ध्यान रखने के लिए काफी पैसे खर्च करती हैं। महिला उनसे भावनात्मक रूप से जुड़ी रहती है। आयोग ने कहा कि शिकायतकर्ता आशना रॉय अपने लंबे और सुंदर बालों के कारण हेयर प्रोडक्ट की मॉडल थी और उन्होंने कई बड़े हेयर केयर ब्रांड के लिए मॉडलिंग की है। सलून ने उनके निर्देश से उलट गलत बाल काटे और इसके कारण उन्हें अपने काम से हाथ धोना पड़ा। इससे उन्हें बहुत नुकसान हुआ, उनका पूरा रहन सहन बदल गया और टॉप मॉडल बनने का सपना टूट गया। पीठ ने 21 सितंबर के अपने आदेश में कहा कि वो प्रबंधन के क्षेत्र में वरिष्ठ पदाधिकारी के रूप में काम कर रही थी और अच्छा पैसा कमा रही थी। उसने बाल काटने में हुई लापरवाही के कारण उसे गंभीर मानसिक प्रताड़ना और तनाव से गुजरना पड़ा। वो अपने काम पर ध्यान नहीं दे पाई और अतः उनकी नौकरी चली गई। आयोग ने कहा कि इसके अलावा होटल हेयर ट्रीटमेंट में लापरवाही करने का भी दोषी है। इससे उनका स्कैल्प जल गया और कर्मचारियों की गलती के कारण अभी भी उसे एलर्जी और खुजली की समस्या हुई। लोकसभा सांसद व एआईएमआईएम के चीफ असदुद्दीन ओवैसी ने लोकसभा स्पीकर ओम बिरला को पत्र लिखकर सुरक्षा की मांग की है। उन्होंने लिखा है कि दिल्ली स्थित उनके बंगले पर हुई तोड़फोड़ के बाद उनकी सुरक्षा को खतरा है, ऐसे में उन्हें सुरक्षा मुहैया कराई जाए। साथ ही घर पर हुई तोड़फोड़ की जांच संसद की विशेषाधिकार कमेटी को दी जाए। ओवैसी के 24 अशोक रोड नई दिल्ली स्थित आवास के बाहर मंगलवार को हिंदू सेना के कार्यकर्ताओं ने प्रदर्शन किया था और इसके बाद तोड़फोड़ की गई थी। ओवैसी ने लिखे पत्र में यह भी आरोप लगाया कि उनके घर पर हमला करने पहुंचे हुए लोग धारदार हथियारों से लैस थे। उन्होंने बताया कि प्रदर्शनकारी कुल्हाड़ी, लाठी जैसे हथियार लेकर उनके बंगले में पहुंचे हुए थे। इस दौरान पत्थरबाजी की गई और घर में लगी नेम प्लेट को भी तोड़ दिया गया है। उन्होंने आरोप लगाया कि पुलिस ने इस मामले में सिर्फ पांच लोगों को गिरफ्तार किया है, जबकि वहां पर कम से कम तेरह लोग मौजूद थे। हमलावर बंगले में घुसे और वहां मौजूद केयर टेकर राजू लाल को बुरी तरह से पीटा। यहां तक कि मुझे भी जान से मारने की धमकी दी गई। उन्होंने मांग की है कि इस मामले को गंभीरता से लेते हुए उनकी सुरक्षा व्यवस्था को मजबूत किया जाए। मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान दो माह में अब तक लगभग पांच बार दिल्ली की दौड़ लगा चुके हैं। इससे अटकलें तेज हो गई हैं। बुधवार को दिल्ली में भाजपा अध्यक्ष जेपी नड्डा से हुई मुलाकात को राजनीतिक दृष्टि से काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है, क्योंकि उत्तराखंड, कर्नाटक और गुजरात के बाद भाजपा मध्य प्रदेश में सियासी जमीन को और मजबूत करने की कवायद में जुटी हुई है। सूत्रों के अनुसार शिवराज सिंह चौहान के अगले हफ्ते फिर से दिल्ली आने की संभावना है। जुलाई में जहां चौहान ने तीन बार दिल्ली का दीदार किया था, वहीं अगस्त में वो एक बार फिर दिल्ली आए थे। हालांकि अब तक साफ नहीं है कि किस मुद्दे को लेकर लगातार शिवराज दिल्ली का दौरा कर रहे हैं। इस बीच खंडवा लोकसभा सीट को लेकर होने वाला उपचुनाव काफी महत्वपूर्ण माना जा रहा है। अभी इसका ऐलान नहीं हुआ है, लेकिन भाजपा भावी बदलाव की संभावना में इस उपचुनाव की रणनीति को भी साथ लेकर चल रही है। कोरोना की दूसरी लहर के बीच दमोह विधानसभा के उपचुनाव में भाजपा को करारी मात झेलनी पड़ी थी। चुनाव आयोग इस महीने जो उपचुनाव कर रहा है, उसके साथ उसने विभिन्न राज्यों की खाली सीटों को लेकर भी राज्यों के प्रशासन से चर्चा की थी। तब मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव ने कहा था कि राज्यों में बाढ़, त्योहार व महामारी के चलते अभी स्थितियां ठीक नहीं है, इसलिए त्योहारों के बाद चुनाव कराए जाने चाहिए।
दादरी के मिहिर भोज पीजी कॉलेज के अंदर सम्राट मिहिर भोज की प्रतिमा का अनावरण मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने किया। इसके बाद हास्यास्पद रूप से ये सवाल उठ खड़ा हुआ है कि मिहिर भोज कौन थे। गुर्जर और राजपूत दोनों समाज के लोग सम्राट मिहिर भोज को अपना वंशज बताकर दावे कर रहे हैं। इतिहासकारों के भी अपने अपने दावे हैं। इतिहासकार आचार्य वीरेंद्र विक्रम ने बताया कि गुर्जर सम्राट मिहिर भोज रघुवंशी सम्राट थे और गुर्जर प्रतिहार वंश के सबसे प्रतापी सम्राट थे। उन्नीस सौ सत्तावन में डॉक्टर बैजनाथ पुरी ने ऑक्सफोर्ड विश्वविद्यालय से गुर्जर प्रतिहारों पर पीएचडी की और उनको गुर्जर जाति का सिद्ध किया। दूसरी तरफ कुछ इतिहासकारों का कहना है कि प्रतिहार राजपूतों की प्राचीनतम राजधानी मंडौर में प्रतिहार राजपूत है, गुर्जर नहीं। दूसरी राजधानी भीनमाल में भी प्रतिहार राजपूत है और तीसरी राजधानी कन्नौज में भी प्रतिहार राजपूत आज भी है, गुर्जर नहीं। कन्नौज रघुवंशी प्रतिहारों ने किसी ताम्रपत्र में खुद को गुर्जर नहीं कहा। उनके हर लेख में वह खुद को सौमित्र लक्ष्मण का वंशज लिखते हैं। सिर्फ राजौरगढ़ के प्रतिहार राजवंश को ही शिलालेख में गुर्जर प्रतिहार लिखा। वह भी गुर्जर प्रदेश के अलवर में आने के कारण स्थान सूचक गुर्जर प्रतिहार कहलाए। अजय ओम, राष्ट्रीय अध्यक्ष राजपूत उत्थान सभा ने बताया कि प्रतिहार वंश उत्पत्ति का प्रमुख चंद्रवरदाई की पुस्तक राजपूत वंश प्रतिहार प्रणाम चालुक्य सोलंकी चहमान या चौहान है।
भारत के लिए प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की अमेरिका यात्रा कुछ खास है। इसका आगाज भी खास ढंग से हुआ। प्रधानमंत्री मोदी ने व्हाइट हाउस में उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के साथ बैठक की। दोनों ने भारत अमेरिका रणनीतिक साझेदारी को और मजबूत करने का फैसला किया। साथ ही लोकतंत्र, अफगानिस्तान और हिंद प्रशांत के लिए खतरों सहित सामान्य हित के वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की। लेकिन भारत की उपलब्धता से मुस्लिम देश खुश नहीं है। मुस्लिम देशों के संगठन ओआईसी ने जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान के सुर में सुर मिलाते हुए भारत के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। इस्लामिक सहयोग संगठन के कॉन्टैक्ट ग्रुप ने गुरुवार को न्यूयॉर्क में एक बैठक करके दुनिया से जम्मू कश्मीर में भारत के कथित जघन्य अपराधों पर पाकिस्तान की ओर से जारी डोजियर पर संज्ञान लेते हुए कार्रवाई की भी मांग की। भारत ने इसका सिरे से खंडन किया है। इस बीच अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों से अफगानिस्तान पर एकजुट रहने, तालिबान को अपनी प्रतिबद्धताओं के लिए जवाबदेह ठहराने और युद्धग्रस्त देश में मानवीय जरूरतों को पूरा करने को धन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करने का आह्वान किया। साफ है कि अफगानिस्तान और तालिबान का मुद्दा अभी खत्म नहीं हुआ है। दुनिया भर में उथल-पुथल के इस दौर में धरती से दूर मंगल ग्रह पर भूकंप की खबर ने हैरान कर दिया है। कुछ दिन पहले ही अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के इनसाइट लैंडर ने मंगल ग्रह पर हजार दिन पूरे कर लिए हैं। ये दिन और भी खास रहा क्योंकि इनसाइट ने मंगल ग्रह के सबसे बड़े और सबसे लंबे भूकंप डिटेक्ट किए। इन झटकों की तीव्रता 4.2 की थी और ये करीब डेढ़ घंटे तक चले। एक महीने में इनसाइट ने ये तीसरा भूकंप डिटेक्ट किया है।
भविष्य और इतिहास हमेशा से ही कौतूहल के विषय बने रहे हैं। मंगल ग्रह को लेकर दुनिया अलग भविष्य तलाश रही है तो इतिहास अपनी ओर खींच रहा है। अभी तक माना जाता था कि अमेरिकी महाद्वीप में इंसान सबसे पहले करीब तेरह हजार से सोलह हजार साल पहले पहुंचे थे, लेकिन अब दावा किया जा रहा है कि असल में वो उससे भी दस हजार साल पहले पहुंच चुके थे। करीब तेईस हजार साल पहले न्यू मैक्सिको में इंसानी गतिविधियों के सबूत मिले हैं, जिसे एक बड़ी पुरातत्व उपलब्धि माना जा रहा है। ब्रिटेन और अमेरिका के पुरातत्वविदों ने अल्काली फ्लैट नाम की सूखी हुई झील में इंसानी पैरों के निशान के आधार पर यह खोज की है। दुनिया भर में जारी हलचलों के बीच भविष्य और इतिहास की बातें हम आपको आज की पांच बड़ी खबरों के माध्यम से बताने जा रहे हैं। तो आइए खोजी नजर ने इस खबरों में अपने अपने हिस्से की खोज को मुकम्मल मुकाम देने की कोशिश करते हैं।
प्रधानमंत्री मोदी ने व्हाइट हाउस में उपराष्ट्रपति कमला हैरिस के साथ बैठक की। दोनों ने भारत अमेरिका रणनीति साझेदारी को और मजबूत करने का फैसला किया। साथ ही लोकतंत्र, अफगानिस्तान और हिंद प्रशांत के लिए खतरों सहित सामान्य हित के वैश्विक मुद्दों पर चर्चा की। कमला हैरिस ने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के साथ अपनी पहली मुलाकात के दौरान स्वयं आतंकवाद में पाकिस्तान की भूमिका का उल्लेख किया और कहा कि देश में आतंकवादी समूह काम कर रहे हैं। इस्लामाबाद को कार्रवाई करने के लिए कहा गया है, जिससे भारत और अमेरिका की सुरक्षा प्रभावित न हो। विदेश सचिव हर्षवर्धन श्रृंगला ने कहा कि वह सीमा पार आतंकवाद के तथ्य पर प्रधानमंत्री की ब्रीफिंग से सहमत हुई। इसे भी माना कि भारत कई दशकों से आतंकवाद का शिकार रहा है। इस तरह के आतंकवादी समूहों के लिए पाकिस्तान के समर्थन पर लगाम लगाना और बारीकी से निगरानी करना जरूरी है। हैरिस ने कहा कि दोनों देशों के लोगों के सर्वोत्तम हित में लोकतंत्रों की रक्षा करना दोनों देशों का दायित्व है। चूँकि दुनिया भर के लोकतंत्र खतरे में है, यह जरूरी है कि हम अपने अपने देशों और दुनिया भर में लोकतांत्रिक सिद्धांतों और संस्थानों की रक्षा करें और ये भी कि हम अपने देश में लोकतंत्रों को मजबूत करने के लिए जो करना चाहिए उसे बनाए रखें। और यह हमारे राष्ट्रों पर निर्भर है कि वे निश्चित रूप से हमारे देशों के लोगों के सर्वोत्तम हित में लोकतंत्रों की रक्षा करें। मुस्लिम देशों के संगठन ओआईसी ने जम्मू कश्मीर पर पाकिस्तान के सुर में सुर मिलाते हुए भारत के खिलाफ कार्रवाई की मांग की है। इस्लामिक सहयोग संगठन के कॉन्ट्रैक्ट ग्रुप ने गुरुवार को न्यूयॉर्क में एक बैठक करके दुनिया से जम्मू कश्मीर में भारत के कथित जघन्य अपराधों पर पाकिस्तान की ओर से जारी डोजियर पर संज्ञान लेते हुए कार्रवाई की मांग की है। यही नहीं, ओआईसी ने भारत को जम्मू कश्मीर में सुरक्षा बलों की ओर से कथित रूप से किए जा रहे उत्पीड़न पर जिम्मेदार ठहराए जाने की मांग की। इस बैठक की अध्यक्षता ओआईसी के महासचिव ने की। मुस्लिम देशों के संगठन ने भारत से मांग की है कि वह 5 अगस्त 2019 को लागू किए गए सभी फैसलों को वापस ले, जम्मू कश्मीर में कथित रूप से हो रहे मानवाधिकार उल्लंघनों को रोके और उसकी स्वतंत्र जांच कराए, जम्मू कश्मीर की जनसंख्या को बदलने के प्रयास को रोके। ओआईसी ने ये भी कहा कि दक्षिण एशिया में तब तक शांति नहीं आ सकती है जब तक कि संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के प्रस्तावों के मुताबिक जम्मू कश्मीर के मुद्दे का हल न हो जाए। भारत ओआईसी के इस दावे को लगातार खारिज करता रहा है। भारत का कहना है कि जम्मू कश्मीर हमारा आंतरिक मामला है और अगर कोई विवाद है तो उसे बातचीत के जरिए सुलझाया जाए। ओआईसी ने भारत के जम्मू कश्मीर से आर्टिकल 370 को खत्म करने पर भी अपनी खीस दिखाई। अमेरिका ने संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के स्थायी सदस्यों से अफगानिस्तान पर एकजुट रहने, तालिबान को अपनी प्रतिबद्धताओं के लिए जवाबदेह ठहराने और युद्धग्रस्त देश में मानवीय जरूरतों को पूरा करने को धन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करने का आह्वान किया। अमेरिका, ब्रिटेन, फ्रांस, चीन और रूस को पी फाइव के नाम से जाना जाता है, जो संयुक्त राष्ट्र के स्थायी और वीटो शक्ति प्राप्त सदस्य है। ब्रिटेन की विदेश सचिव लीज ट्रस ने संयुक्त राष्ट्र महासभा के उच्च स्तरीय छिहत्तरवें सत्र से इतर पी फाइव देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की अध्यक्षता की। इस दौरान संयुक्त राष्ट्र महासचिव एंटोनियो गुटेरेस भी मौजूद रहे। अमेरिकी विदेश विभाग के प्रवक्ता नेड प्राइस ने कहा कि बैठक में विदेश मंत्री एंटनी ब्लिंकन ने अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा बनाए रखने के लिए एक रचनात्मक पी फाइव कार्रवाई के महत्व पर जोर दिया। नेड प्राइस ने कहा कि विदेश मंत्री ने अफगानिस्तान में उभरते मानवीय संकट से निपटने और आर्थिक पतन को रोकने के लिए पी फाइव से समन्वय का आह्वान किया। उन्होंने समावेशी और प्रतिनिधि सरकार के लिए साझा अपेक्षाओं का जिक्र किया। साथ ही बताया कि मंत्री ने पी फाइव को अफगानिस्तान पर एकजुट रहने, तालिबान को अपनी प्रतिबद्धताओं के लिए जवाबदेह ठहराने और मानवीय जरूरतों को पूरा करने के लिए धन की उपलब्धता सुनिश्चित करने के लिए मिलकर काम करने को प्रोत्साहित किया। कुछ दिन पहले ही अमेरिकी स्पेस एजेंसी नासा के इनसाइट लैंडर ने मंगल ग्रह पर हजार दिन पूरे कर लिए। ये दिन और भी खास रहा क्योंकि इनसाइट ने मंगल ग्रह के सबसे बड़े और सबसे लंबे भूकंप डिटेक्ट किए। इन झटकों की तीव्रता 4.2 की थी और ये करीब डेढ़ घंटे तक चले। एक महीने में इनसाइट ने यह तीसरा भूकंप डिटेक्ट किया है। इससे पहले भी एक 4.2 और दूसरा 4.1 तीव्रता का भूकंप यहाँ आया था। नासा के मंगल एक्सप्लोरेशन प्रोग्राम के मुताबिक इस मिशन का काम मंगल की अंदरूनी जानकारी जुटाने के लिए सिस्मिक वेव को स्टडी करना है। ये तरंगे मंगल के अंदर ट्रैवल करते हुए अलग-अलग परत से गुजरते हुए बदलती रहती है। इससे वैज्ञानिक पता लगा पाते हैं कि अंदर असल में है क्या। अगस्त में आए भूकंप को स्टडी करके वैज्ञानिक ग्रह के बारे में अहम जानकारियां जुटा रहे हैं। वे अभी यह पता लगाने की कोशिश कर रहे हैं कि भूकंप का स्रोत क्या था और सिस्मिक तरंगे किस दिशा में चली थी। हो सकता है कि उस जगह से आई हो जो लैंडर से करीब 1609 किलोमीटर दूर है। माना जाता है कि यह लाखों साल पहले लावा बहकर निकला होगा। दिलचस्प बात यह है कि पहले आए भूकंप अलग-अलग थे। एक के वाइब्रेशन धीमे और कम फ्रिक्वेंसी के थे, जबकि दूसरे के तेज और ज्यादा फ्रिक्वेंसी के थे। ऐसे अलग-अलग ऑब्जर्वेशन से वैज्ञानिकों को मंगल के बारे में ज्यादा से ज्यादा जानकारी जुटाने में मदद मिलेगी।
अभी तक माना जाता था कि अमेरिकी महाद्वीप में इंसान सबसे पहले करीब 13,000 से 16,000 साल पहले पहुंचे थे, लेकिन अब दावा किया जा रहा है कि असल में वे उससे भी 10,000 साल पहले पहुंच चुके थे। करीब 23,000 साल पहले न्यू मैक्सिको में इंसानी गतिविधियों के सबूत मिले हैं, जिसे एक बड़ी पुरातत्व उपलब्धि माना जा रहा है। ब्रिटेन और अमेरिका के पुरातत्वविदों ने अल्कानी फ्लैट नाम की सूखी हुई झील में इंसानी पैरों के निशान के आधार पर यह खोज की है। न्यू मैक्सिको के व्हाइट सैंड्स नेशनल पार्क में ये निशान मिट्टी में मिले। अमेरिकी जियोलॉजिकल सर्वे के एक्सपर्ट्स ने रेडियोकार्बन डेटिंग की मदद से ट्रैक के ऊपर और नीचे की परतों की स्टडी की और पाया कि करीब 2000 साल के दौरान यहां पैरों के निशान बने। सबसे पुराने ट्रैक 23,000 साल पहले के हैं। इस दौरान उत्तरी अमेरिका का ज्यादातर हिस्सा बर्फ से ढका हुआ था और समुद्र स्तर आज की तुलना में 400 फीट कम था। कुछ पुरातत्वविदों ने दावा किया है कि 16,000 साल पहले भी इंसानी रिहाइश के सबूत मिले हैं। वहीं तलछट, जानवरों की हड्डियों और लकड़ी के कोयले के निशान 33,000 साल पहले मिले हैं। लेकिन ये सवाल बना रहा कि ये इंसानी मौजूदगी के सबूत है या नहीं। रिसर्चर्स का कहना है कि पैरों के निशान से यह भी पता चलता है कि 40,000 साल पहले शुरू हुए ऊपरी पुरापाषाण काल में इंसानी जीवन कैसा था। ज्यादातर निशान युवाओं और बच्चों के थे, कुछ वयस्कों के भी थे, जबकि कुछ मैमथ, विशाल ग्राउंड स्लॉथ और भेड़ियों के भी थे। कई एक्सपर्ट्स का मानना है कि एशिया से लोग अमेरिका गए थे। वे जमीन के रास्ते बेरिंग स्ट्रेट से होते हुए पहुंचते थे। यह स्ट्रेट अब पानी के नीचे है और अलास्का और रूस के बीच बेरिंग सागर बनाता है।
तो आज की इस खास पेशकश में बस इतना ही। आपसे कल फिर मुलाकात होगी, तब तक देखते रहिए VKB NEWS. नमस्कार।